नमस्कार दोस्तों, मैं Manjul Pandey RB classes team की तरफ से आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज तक हम लोग आपके यूट्यूब चैनल पर क्लासेस प्रोवाइड कर रहे थे, लेकिन आज से आपको आपका मोबाइल ऐप होगा जो आरबी क्लासेस के नाम से आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। तो इस वीडियो में मैं आपको बतलाऊंगा कि किस प्रकार से आप प्ले स्टोर पर जाकर ऐप को download करेंगे और अकाउंट क्रिएट करेंगे, देन आप किसी भी कोर्स को परचेज कर सकते हैं। मैं वो सारे प्रोसेस को इस छोटे से वीडियो के माध्यम से बताऊंगा, लेकिन इससे पहले एक बात सभी बच्चे बहुत ध्यान से सुन लें कि ग्रुप पर जिस लोगों को ऐप प्रोवाइड किया गया था वो सब सबसे पहले काम ये करेंगे कि वो अपने अकाउंट में जाएंगे, जो उनका ऐप होगा उसमें जाएंगे और वहाँ से पहले उसे लॉग आउट करेंगे। बात को फिर से सुन लो कि सभी लोग जितने लोगों के पास ऐप download प्रेजेंट टाइम में है, इस वीडियो को देखने से पहले जितने लोगों के पास एक ऑलरेडी आरबी क्लासेज का ऐप download है, वो सबसे पहला काम करेंगे कि अपने ऐप को ऊपर से जाके ये लॉग आउट करेंगे और देन इसे अनइंस्टॉल कर देंगे। अनइंस्टॉल करने के बाद फिर आगे का प्रोसेस मैं बतला रहा हूँ, लेकिन आपको ये करना अनिवार्य होगा, नहीं तो आपका ऐप download नहीं होगा। उदाहरण के लिए मैं आपको जैसे बतलाना चाहूँगा कि मेरे फ़ोन में ऑलरेडी आरबी क्लासेस का ऐप download है, जैसे कि आप लोगों के फ़ोन में होगा। तो आपको करना ये है कि आप आरबी क्लासेस के ऐप को ओपन करेंगे, देन इसके बाद आपको ये साइड में तीन डॉट दिख रहा होगा, ऊपर देखेंगे आप राइट साइड में तीन डॉट बना है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर लिखा होगा profile, about us, website, share, rate us और लॉग आउट। तो आपको यहाँ लॉग आउट पर ही टच करना है। आप जैसे ही लॉग आउट को टच करेंगे ये अकाउंट आपका लॉग आउट हो गया। इसके बाद आप पूरा बैक चले जाएंगे, आप बैक जाइए और बैक जाने के बाद अब इसे आप अनइंस्टॉल कर देंगे। अब यहाँ पर आपको दिख रहा होगा अनइंस्टॉल, तो इसे अनइंस्टॉल करेंगे और ये एक बार कंफर्म मांगेगा, आपने ओके किया और आपका ऐप अनइंस्टॉल हो गया। तो जितने बच्चों ने पहले से इस ऐप को इंस्टॉल किया था वो सबसे पहला काम यही करेंगे, वो अपना अकाउंट लॉग आउट करेंगे और लॉग आउट करने के बाद इसे अनइंस्टॉल कर देंगे। इसके बाद आप सबके फ़ोन में एक आपको ऐप मिलेगा जो होगा गूगल प्ले स्टोर के नाम से। तो आप गूगल प्ले स्टोर पर जाएंगे, सबसे पहला काम करेंगे आप गूगल प्ले स्टोर पर जाएंगे और यहाँ पर जाने के बाद आप यहाँ पर सर्च में लिखेंगे आरबी क्लासेज।
आप जैसे ही आरबी क्लासेस लिखेंगे आपको आ जाएगा। और आपके सेकंड नंबर पर, मेरे फ़ोन में सेकंड पर दिख रहा है, आपको लोगो दिख रहा होगा आरबी क्लासेज का, तो आप आरबी क्लासेज को टच करेंगे और जैसे ही टच करेंगे तो आपको आ जाएगा इंस्टॉल करने का। आपके ऐप के बारे में सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी गई हैं, इसके अंदर आप जाके अबाउट दिस ऐप में पढ़ भी सकते हैं। आप सबसे पहले काम करेंगे यहाँ पर ऐप को इंस्टॉल करेंगे। जैसे जिसकी नेट की स्पीड होगी उतना टाइम लगेगा इस ऐप को इंस्टॉल करने के बाद। इंस्टॉल करने के बाद मैं आपको बतलाऊंगा कि किस प्रकार से अकाउंट क्रिएट किया जाएगा। मैं एक नया अकाउंट क्रिएट करूंगा, उस पर ओटीपी जाएगा आपके फ़ोन में। और एक बात, आप जहां भी इस ऐप को इंस्टॉल करिएगा आप कोशिश करिएगा कि वहां पर नेट की स्पीड अच्छी हो, जिससे ओटीपी जाने में कोई दिक्कत ना हो। नेटवर्क होना चाहिए और बिना ओटीपी के वेरिफिकेशन से आपका अकाउंट लॉगिन नहीं होगा, ये बात आप अच्छे से सुन लीजिए। इसके बाद देखिए मेरा ऐप इंस्टॉल हो चुका है। अब यहाँ से आप ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद आपका ये आइकन्स दिख रहा होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे स्क्रीन पर नहीं दिख रही होगी, लेकिन दो जेपीजी फाइल लिख कर आ रही होगी आप सबके फ़ोन में। एक लिखा होगा लाइव क्लासेस, तो आप यहाँ से स्किप भी कर सकते हैं। नीचे आपको लेफ्ट साइड में स्किप लिखा होगा और फिर नेक्स्ट लिखा होगा। तो नेक्स्ट करेंगे तो आपको एक बार फिर से आएगा ऑनलाइन टेस्ट सीरीज। आप इसे भी आगे आपको फिर लिखा होगा गॉट इट, तो गॉट इट पे आप क्लिक करेंगे तो आपको लॉगिन का फोल्डर आपके सामने शो हो रहा होगा। अब आपको करना क्या है कि मोबाइल नंबर, योर पासवर्ड यहाँ से है लॉगिन करने को, लेकिन अभी आपका किसी का जिसका अकाउंट बना हुआ है ऑलरेडी वो तो अपना अकाउंट वहीं से लॉगिन कर लेंगे। जिन्होंने लॉग आउट किया था वो तो सीधा मोबाइल नंबर डालेंगे और पासवर्ड डालेंगे, उनका अकाउंट लॉगिन हो जाएगा तुरंत। लेकिन जिन्होंने अभी तक अकाउंट क्रिएट नहीं किया है वो जाएंगे अब क्रिएट वन पर, और क्रिएट वन को टच करने के बाद कुछ बेसिक डिटेल्स होंगी जिसे आपको फिल करना होगा। जैसे आपको सबसे पहले आपका अपना नाम लिखना होगा। आप अपना पूरा नाम लिखिएगा जिससे हम आपको पहचान सकें। कोई ऐसे ना लिख देना राजा या फिर बुलेट राजा, ये सब मत लिखिएगा। जैसे मैं एक अकाउंट क्रिएट कर रहा हूँ दीक्षित जी के नाम से, ठीक, मैंने दीक्षित भैया के नाम से एक अकाउंट क्रिएट किया। चलिए, हमने कहा आपको पूरा नाम लिखना है तो मैं पूरा नाम लिखूंगा। पूरा नाम है भोला नाथ दीक्षित। आपने पूरा नाम लिखा। देन आपको वो मोबाइल नंबर लिखना है, तो मैं इनका मोबाइल नंबर लिख रहा हूँ nine six two one three three eight five seven seven eight. आपने ये मोबाइल नंबर लिख दिया। फिर आप सबका एक ईमेल आईडी होगा।
आपका जो भी ईमेल आईडी होगा आप उसे लिखेंगे, जो आपके प्ले स्टोर पर ऑलरेडी पड़ा होगा। आप सबका ईमेल आईडी बना होगा। मैं अपना एक ईमेल आईडी इसमें लिखता हूँ। ये आपने ईमेल आईडी डाल लिया होगा। ईमेल आईडी डालने के बाद आपको नेक्स्ट पे लिखना होगा पासवर्ड। पासवर्ड आपको खुद ही क्रिएट करना होगा। कोशिश करिएगा पासवर्ड कुछ ऐसा बनाएं जो आपके लिए आसानी भी हो। जैसे आप अपने नाम से ही कुछ ऐसा बना लीजिएगा और उसमें अपना डेट ऑफ जो ईयर होगा, बर्थ ईयर होगा, वो सब डाल के बस ये जानिए ऐप पासवर्ड ऐसा हो जो कोई और लॉगिन भी ना कर पाए, ठीक, और आसान भी हो। जैसे मैं अपना कुछ पास आपको यहाँ पर एक बात मैं और बतला देता ना चाहता हूँ कि आपको ईमेल आईडी का पासवर्ड नहीं डालना है। यहाँ पर आपको अपना एक पासवर्ड क्रिएट करना है जो आपके ऐप का लॉगिन पासवर्ड होगा। तो मैं जैसे एग्जांपल में एक पासवर्ड क्रिएट कर रहा हूँ, लेकिन आपको यही पासवर्ड क्रिएट नहीं करना है, आपको थोड़ा टफ करना है। जैसे मैं एग्जांपल एक बना रहा हूँ, मैंने बनाया सुनील, आपका ऐसे नाम हुआ सुनील एट द रेट, मैंने लिख दिया जैसे इस वर्ष 2020, मैंने लिखा सुनील एट द रेट 2020। अब जैसे आपका नाम होगा महेश एट द रेट और उनकी डेट ऑफ बर्थ 1955 है तो वो 1955, लेकिन मैंने ये बता दिया तो आप सेम यही मत लिखिएगा। इसके बाद आप नेक्स्ट, तो पासवर्ड पुनः से इसे कंफर्म करने को मांग रहा है कि क्या आपने जो पहले पासवर्ड लिखा था ये सही है या नहीं। तो पासवर्ड वही सेम पासवर्ड आपको दो बार लिखना होगा। तो मैं फिर से लिख रहा हूँ सुनील एट द रेट 2020। इसके बाद देन आपको क्या करना है, कंटिन्यू करना है। यहाँ से मैंने कंटिन्यू किया, कंटिन्यू किया। अब आपके फ़ोन पर एक ओटीपी जाएगा, जो जो मोबाइल नंबर आपने डाला होगा उस पर एक ओटीपी गया होगा। मैं, मेरे पास ओटीपी आ चुका है, तो मेरा OTP five seven five one six two nine three, मैंने ये पासवर्ड डाला और अपने आप इसने पासवर्ड को एक्सेप्ट किया है। प्लीज़ वेट लिखा है, देखिएगा अकाउंट आपका क्रिएट हो चुका है, लिख कर आ चुका है रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल। देन आप वही मोबाइल नंबर आप यहाँ पर अब लॉगिन करेंगे, आपका अकाउंट क्रिएट हो चुका है। अब आप अपना अकाउंट लॉगिन करेंगे nine six two one three eight five seven seven eight. Password होगा मैंने अपना पासवर्ड जो क्रिएट किया था, आप सबने जो पासवर्ड क्रिएट किया होगा वही पासवर्ड आपको डालना होगा। और मैंने जैसे ही इस पर लॉगिन किया तो देखिए हमारा ऐप लॉगिन हो चुका है। आप सबका इस ऐप पर बहुत बहुत स्वागत है। तो आप सब अब अपने ऐप को देख रहे होंगे, आपका होम पेज है ये। आपके होम पेज पे जो भी इंफॉर्मेशन आएगी, बैच के रिकॉर्डिंग या किसी प्रकार की कोई सूचना देनी होगी तो हम आपको इसी होम स्क्रीन पर ही वो लिखा होगा। जैसे एग्जांपल कोई नेक्स्ट बैच होगी जो आगे शेड्यूल की जाएगी, उसकी भी जानकारी आपको यहीं दी जाएगी, या किसी भी प्रकार की इंफॉर्मेशन होगी तो आपको यहाँ से मिलेगा। दूसरा, आपके बगल में ये एक फोल्डर दिख रहा होगा कोर्सेज। तो कोर्सेज में होगा क्या कि जितने भी हमारे ऑल कोर्सेज होंगे वो सारे कोर्सेज आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। आपको यहाँ पर दिख रहा होगा UPSI बैच 2020 जो हमारा बैच है। उसके बाद एक बैच आपको लिखा होगा Math_By_RB_Sir। अब आपको ये तो मैंने बतलाया कि कैसे अकाउंट को क्रिएट किया जाएगा और अकाउंट लॉगिन कैसे होगा। यहाँ पर आपको कुछ नीचे और आइकन्स दिख रहे होंगे, मैं उन सब के बारे में बतलाऊंगा, लेकिन इससे पहले जो आप लोगों के लिए एक बहुत ज़रूरी काम है, सबके मन में एक संशय बना होगा और सबको जानना भी होगा कि सर पेमेंट कैसे करें। तो ये जान लीजिए कि पेमेंट आपको यहीं पर करना है। जैसे मैं एग्जांपल में एक अकाउंट में पेमेंट करके एक कोर्स परचेज करके आपको दिखला रहा हूँ। देखिएगा, जैसे एक नीचे वाला एक कोर्स दिख रहा होगा Math_By_RB_Sir, बट आपको ये कोर्स परचेज नहीं करना है। मैं एज ए एग्जाम्पल एक कोर्स परचेज करके आप सबको एक एग्जाम्पल बतला रहा हूँ। मैं इस पर गया Math_By_RB_Sir, देखिएगा आपको इसमें क्लासेस दिख रही होंगी। आप सबको यहाँ पर दिख रहा होगा कुछ क्लासेस दिख रही होंगी। तो यहाँ पर आपको एज ए डेमो क्लास ऐसे आपको ऐप पर आपके मिलेंगी जब आपका, आपका अपना बैच होगा। तो यहाँ पर आपको नीचे लिखा होगा बाई कोर्स, तो आप बाई कोर्स पर यहाँ पर क्लिक करेंगे। बाई कोर्स लिखने के बाद यहाँ पर लिखा होगा टोटल वीडियोज अभी लिखा हुआ है, टोटल डॉक्यूमेंट अभी यहाँ पे जीरो है और प्राइस लिखा है वन रुपीज, मतलब एक रुपये का ये अभी प्रेजेंट टाइम में कोर्स है। तो यहाँ पर आपको पे दिखा होगा, नीचे आप लोगों को पे लिखा है, ठीक। तो आपको ये पे करना होगा, आप पे पर क्लिक करेंगे तो जैसे ही आपने पे क्लिक किया आपके स्टार्ट हो चुका है आपका प्रोसेस पेमेंट करने का। आपको सबसे पहला काम करना होगा, यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर लिखना होगा, वो मोबाइल नंबर जिससे आपने अपना अकाउंट रजिस्टर किया होगा। तो मैं अपना मोबाइल नंबर लिखता हूँ।
फिर अपना ईमेल आईडी, जिस ईमेल आईडी से आपने रजिस्टर्ड किया होगा, ये ईमेल आईडी मैंने डाल दिया। ठीक, इसके बाद हमने प्रोसीड किया। अब देखिएगा आपको यहाँ पर पेमेंट करने के तमाम ऑप्शन दिख रहे होंगे। जैसे आपको कार्ड का ऑप्शन है, नेट बैंकिंग का ऑप्शन है, वैलेट का ऑप्शन है, यूपीआई का ऑप्शन है और पे लेटर। ये मतलब पे लेटर मतलब है कि अगर आईसीआईसीआई बैंक का किसी के पास वैलेट होगा तो उसके माध्यम से कर सकते हैं। लेकिन हम लोग ज़्यादातर यूज करेंगे एटीएम कार्ड। आप सबके घर में एटीएम कार्ड होगा, आप एटीएम से यूज कर सकते हैं, या आपके पास यूपीआई बना होगा। यूपीआई मीन्स अगर आप लोग कोई भी, चाहे वो भीम यूज कर रहे हों या फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम, किसी प्रकार का भी ऐप, पेमेंट ऐप अगर आप यूज करते होंगे तो आपका निश्चित है कि एक यूपीआई बना होगा, उसके थ्रू आप कर सकते हैं। आप एटीएम कार्ड की मदद से कर सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल मैं आपको, सबको हमें पता है कि सभी लोग एटीएम के थ्रू ही पेमेंट करेंगे, इसलिए मैं आप सबको एटीएम के माध्यम से पेमेंट करके दिखलाऊंगा। तो आप जैसे ही आप एटीएम पर जो क्लिक करेंगे तो उसके बाद सबसे पहले आपसे पूछेगा कार्ड नंबर, आपसे सबसे पहले लिख कर आएगा कार्ड नंबर। तो आपके एटीएम पे लग कुल मिला के 12 डिजिट का एक एटीएम कार्ड नंबर लिखा होता है, आप उसे इस पर डालेंगे। मैं डाल रहा हूं अपना। आप यहाँ पर जैसे ही पे करेंगे तो हमने बताया आपको कि आप कार्ड पर यहाँ से जाएंगे, कार्ड पर जाने के बाद आपसे वही 12 डिजिट का आपका एटीएम कार्ड नंबर मांगेगा। उसके बाद फिर आपसे एक्सपायरी डेट पूछेगा। तो, तो सबसे पहले आप अपना एटीएम कार्ड नंबर डालेंगे। आपको 12 डिजिट का एटीएम कार्ड नंबर सबसे ऊपर लिखा होगा। जैसे एग्जाम्पल में 1 से लेके 12 तक ऐसे आपको डिजिट लिखे होंगे। इसके बाद आपको सेकंड पर दिख रहा होगा एक्सपायरी डेट, तो आपके एटीएम में ही साइड में लिखा होगा, उसी कार्ड नंबर के जस्ट नीचे आपको लिखा होगा मंथ और डेट लिखा होगा। जैसे एग्जाम्पल में लिखा होगा जीरो एट दो हज़ार तीस, मतलब अगस्त 2030, तो आपको यहाँ पर लिखना है मंथ में एम एम में लिखना है जीरो एट और ईयर में लिखना है थर्टी थ्री जीरो। इसके बाद आप तीसरे फोल्डर पर जाएंगे तो लिखा है कार्ड होल्डर नेम। आपके एटीएम पर नाम लिखा होगा आपका, जो कार्ड होल्डर होगा जिसके नाम से वो अकाउंट होगा। और एक बात, जिसका कार्ड नया होगा और वो कार्ड रुपए का होगा तो उस कार्ड पे एटीएम पर उस होल्डर का नाम नहीं लिखा होगा, तो आपको डिफ़ॉल्ट में जो अकाउंट होल्डर होगा उसी का नाम लिखना होगा। इसके बाद चौथा ऑप्शन है सीवीवी। इस पर आप डालने से पहले आप एटीएम को अपना क्या करेंगे, घुमा देंगे पीछे की तरफ। उसके बाद आपको एक पट्टी लिखी होगी और उस पट्टी पर एकदम लास्ट में आपको तीन डिजिट दिख रहे होंगे। जैसे एग्जाम्पल में लिखा होगा वन टू थ्री, ठीक। तो ये आप जैसे ही डालेंगे इसके बाद आपको पे करना होगा। तो मैं पे करके आपको दिखला रहा हूँ, लेकिन इसके लिए मैं अपना कार्ड डिटेल्स खुद डालूंगा तो कुछ सिक्योरिटी होगी उसकी, इसलिए मैं हाइड कर रहा हूँ। और मैं जैसे ही पेमेंट करना होगा तो मैं आपके सामने फिर से दिखाऊंगा कि किस प्रकार से ओटीपी जाएगा। मैं अपना डिटेल्स डाल लेता हूं, फिर आपको दिखलाता हूं। जैसे ही आपने इस पर एटीएम डिटेल्स अपना डाला होगा और आपने पे वन लिखा किया होगा, उस पर टच किया होगा, तो आपने जैसे ही अपना ओटीपी आपके पास सबसे पहली बात तो आपके ओटीपी जाएगा जो आपका रजिस्टर्ड नंबर होगा, आप उस पर ओटीपी सबसे पहले जाएगा और उस ओटीपी को आप जैसे ही अपने फ़ोन में डालेंगे और उसे देन आप पे करेंगे, क्लिक करेंगे, तो देन आपका जो बैंक ओटीपी होगा, जो आपके बैंक में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा, उस पर एक दूसरा ओटीपी गया है। मतलब ओटीपी आपके पास दो बार जाएगा। एक बार वो ओटीपी जिस नंबर से आपने अकाउंट लॉगिन किया है उस पर गया, और उसके बाद एक ओटीपी जाता है आपके बैंक अकाउंट नंबर पर, जो आपका बैंक में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा। तो मैंने वो ओटीपी डालकर आप यहाँ पर हमने आपको पे किया और जैसे ही पे हो रहा है प्रोसेस आगे आपको लिखा है, देखिए आपको लिख कर आ गया था वी रिसीव्ड दिस पेमेंट, ठीक। अब आपको ये आपने पेमेंट कर चुके होंगे आप लोग, तो यहाँ पर देखिए अब आपको कोर्सेज में ना जाके यहाँ पर देखिए मेरा अकाउंट से एक रुपये कट चुके हैं। इसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपको ये Math By RB Sir ये आपको दिख रहा होगा, अभी भी बाई कोर्स दिख रहा होगा, लेकिन अब आपको यहाँ पर नहीं जाना है। अब जब आपने कोर्स को परचेज कर लिया है तो आपको सबसे नीचे लेफ्ट साइड में दिख रहा होगा माई कोर्स। तो आप जैसे ही कोर्स को परचेज कर लेंगे तो आपके माई कोर्स में ये आपका अपना कोर्स हो गया, क्योंकि आपने इसका पेमेंट कर दिया है। तब आपको सारी क्लासेज इसी फोल्डर में मिलेंगी बाई डेट वाइज। आपको सारे यहाँ पर क्लासेज मिलेंगी और यहाँ पर नोट्स मिलेंगे उस सब्जेक्ट्स के, उस क्लास के, उस बैच से रिकॉर्डिंग जितने भी नोट्स होंगे आपको नोट्स वाले फोल्डर में मिलेंगे और लाइव क्लासेज में डे वाइज आपको क्लासेज मिलेंगी। इसके बाद कुछ और फंक्शन दिए गए हैं। ये तो हुआ कोर्स परचेज करने के बाद। दूसरा आपको यहाँ पर दिख रहा होगा टेस्ट सीरीज।
टेस्ट सीरीज का ऑप्शन डाला गया है, आपको वीकली या डे वाइज आपको टेस्ट कराया जाएगा, लेकिन ये अभी सेगमेंट ऑन नहीं हुआ है। इसके बाद एक सेगमेंट आपको दिख रहा होगा नीचे करंट अफेयर्स का। करंट अफेयर्स भी अब आज से अपडेट किया जाएगा और आपको डे वाइज करंट अफेयर्स यहाँ आपको मिलेगा। आपको न्यूज़पेपर से जितने भी न्यूज़ एडिटोरियल आएंगे आप सबको यहाँ पर मिलेगा। एक यहाँ पर एक साइड में सबसे लास्ट में एक है आस्क डाउट। आस्क डाउट में आपको करना क्या है, आस्क डाउट में आप कोई भी क्वेश्चन हम टीचर से, हम फैकल्टी से हम पूछ सकते हैं। आप सबको भी अगर किसी प्रकार का क्वेश्चन पूछना हुआ आपस में भी तो आप यहाँ पर उसको डिस्क्राइब कर सकते हो, बातचीत कर सकते हो। आपको यहाँ पर क्वेश्चन टाइटल डालना होगा, जैसे एग्जाम्पल में हमने लिख दिया हिस्ट्री, हिस्ट्री से संबंधित क्वेश्चन था और डिस्क्रिप्शन मैंने क्वेश्चन पूछा कि भारत की राजधानी क्या है। मैंने लिखा भारत की राजधानी क्या है, मैंने क्वेश्चन डाल के यही पोस्ट कर दिया। देखिए ये पोस्ट हो गया, ये पोस्ट पोस्ट हो गया हिस्ट्री का कि भारत की राजधानी क्या है। अब बच्चे भी यहाँ पर कमेंट कर सकते हैं, बच्चे भी यहाँ पर कोई भी जाके इनमें बता सकता है कि भारत की राजधानी क्या है। और हिस्ट्री का क्वेश्चन है तो हिस्ट्री की जो फैकल्टी होगी वो भी यहाँ पर आपको बतलाएगी कि इसका आंसर क्या होगा। तो ये था ऐप को पूरा चलाने का एक तरीका था कि हम कैसे कोर्स को परचेज करेंगे, कैसे अकाउंट क्रिएट करेंगे। तो आप लोग वीडियो को एकदम ध्यान से पूरा देखिएगा। कोर्स परचेज करने के बाद आप माई कोर्स में वो कोर्स चला जाएगा, वहाँ से आपको सारी क्लासेज मिलेंगी। इसके बाद भी देखिएगा एक चीज़ और देखिएगा, जैसे ही आपने कोर्सेज में से math by RB sir purchase किया तो यहाँ से वो चीज़ें हट जाएंगी, यहाँ पर वो दिखाई नहीं देगा। जैसे एग्जांपल में UPSI टारगेट बैच मैंने परचेज किया तो ये यहाँ से फोल्डर गायब होके कहाँ चला जाएगा, माई कोर्सेज में चला जाएगा। ये आपके पास एक फैसिलिटी है। इसके बाद भी जिसे कोई भी दिक्कत हो अकाउंट क्रिएट करने में, लॉगिन होने में या पेमेंट करने में, तो जो आपका मोबाइल नंबर है, आप देखिएगा इंक्वायरी आपको यहाँ पर लिखा हुआ है, इंक्वायरी नंबर है, आप इंक्वायरी नंबर पर आप क्लिक करेंगे, यहीं से आप जैसे ही क्लिक करेंगे देखिएगा आपके फ़ोन में वो नंबर जो आरबी सर का अगर आपको आपके पास सेव है ऑफिस का नंबर, और यहाँ से आप डायरेक्टली हमें कॉल कर सकते हैं, वो हमें आपको नंबर डायल करने की ज़रूरत नहीं होगी। तो आप यहाँ से आप डायरेक्टली हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इंक्वायरी पर आपको केवल टच करना है और सीधे कॉल मेरे पास आएगी। इंक्वायरी टाइम सुबह आठ बजे से, सुबह आठ बजे से शाम को पाँच बजे तक आप एनी टाइम कॉल कर सकते हैं। Monday to Saturday, Sunday off रहेगा, इस बात को आप लोग अच्छे से समझ लीजिए।
यहाँ पर भी जा करके अपना पैसे।
ठीक, आप क्वेश्चन डाल सकते हैं यहाँ पर भी, अगर कोई भी आपको डाउट हुआ कोर्स लॉगिन करने के बाद अगर पेमेंट में कोई दिक्कत हो रही है तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं सर मेरा पेमेंट नहीं हो रहा है। जिस भी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम होगी तो आप हमसे अब रूबरू इसके माध्यम से या कॉल के माध्यम से आप लोग हमसे बतला सकते हैं। चलिए फिर इतनी बात थी, आप लोग जल्दी से ऐप को इंस्टॉल करिए और लाइव क्लासेज वहां पर अटेंड करने की कोशिश कीजिए। धन्यवाद।